यूपी और उत्तराखंड की खबरों के लिए ABP Ganga को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
एक और बड़ी खबर, सुप्रीम सुनवाई आज कोरोना के मामले पर। सुप्रीम सुनवाई, देश में कोरोना टेस्ट की कीमत एक करने पर सुनवाई है और ये सुनवाई बहुत महत्वपूर्ण होने वाली। जिस तरह से संख्या बढ़ रही है उस हिसाब से तो ये बहुत महत्वपूर्ण सुनवाई होने वाली है। कोरोना पर यह सुप्रीम सुनवाई है। दरअसल अलग अलग राज्यों में RT-PCR test के अलग अलग रेट हैं। मसलन दिल्ली में अलग है तो यूपी में अलग है, तो महाराष्ट्र में अलग है, केरल में अलग है, तमिलनाडु में अलग है। तो इस तरह देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग कीमतें इसकी तय हैं। तो ऐसे में इन कीमतों को एक करने की मांग की गई है। टेस्ट की कीमत 800 से लेकर 2800 रुपए तक की है, यानी कि अलग अलग राज्यों ने अलग अलग कीमतें तय की हुई है। जबकि याचिकाकर्ता की मांग है कि 400 रुपए तक कीमत तय की जाए, RT-PCR की कीमत 400 रुपए की जाए। हमारे संवाददाता अविनाश तिवारी इस खबर पर ज्यादा जानकारियां देंगे। अविनाश, बहुत महत्वपूर्ण है आज की सुनवाई। याचिकाकर्ता कौन है, याचिकाकर्ता की मांगे क्या क्या है और सुनवाई कितने बजे होनी है?
देखिए राजीव, अगर बात करें तो याचिका यह डाली गई थी कि जो कोरोना के पेशेंट हैं जिनकी मौत हो रही है उनके लाशों के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है। इसी पर सुनवाई करते हुए supreme court के जज अशोक भूषण की बेंच ने यह टिप्पणी की थी कि तमाम सारे जो राज्य हैं वहां पे अलग अलग टेस्टिंग दर होने की वजह से हर व्यक्ति टेस्ट नहीं करा पा रहा है, लिहाजा पूरे देश भर में टेस्टिंग का रेट एक होना चाहिए। और उसने केंद्र सरकार से इस मसले पर जवाब भी मांगा था, जिसपे अगर बात करें तो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा था कि वो अपना जवाब देंगे। आज केंद्र सरकार अपना जवाब देगी कि किन राज्यों में कितने कितने टेस्ट की दर है। उसके बाद supreme court ये निर्णय दे सकता है कि हर राज्यों में एक तय कीमत हो, वो कीमत कुछ भी हो सकती है, जैसे कि 800 से लेकर 2800 तक पूरे देश भर में अलग अलग जगह पे कीमतें हैं। इसके अलावा कई सारे प्राइवेट लैब है जो 4500 तक अभी भी ले रहे हैं। तो लिहाजा ऐसे में supreme court ने इस बात को लेकर कड़ी आपत्ति जताई थी और केंद्र सरकार को भी कहा था कि इसको लेकर पूरी रिपोर्ट दी जाए कि किन राज्यों में किन किन दर के साथ टेस्ट किए जा रहे हैं। तो जाहिर तौर से बात है कि आज supreme court पूरे देश भर में एक रेट तय करते हुए अपना फैसला दे सकता है।
क्या अविनाश, राज्य सरकारों को नोटिस जारी करते हुए पूछा जा सकता है कि आपके राज्य में RT-PCR की टेस्ट के रेट्स क्या है, कीमतें क्या है, या वो सारा डेटा है वहां पर, वो सारा डेटा दे दिया जा चुका है और आज फैसला आएगा?
देखिए, अगर बात करें तो ये सारा डेटा दे दिया जा चुका है supreme court को, जिसमें केंद्र सरकार की तरफ से ये जवाब दिया गया है कि किन राज्यों में कौन कौन से राज्यों में कितने कितने टेस्टिंग दर तय की गई है। तो लिहाजा आज supreme court फैसला देगा कि पूरे देश भर में कितनी कीमत होनी चाहिए तमाम ये जो कोरोना टेस्ट चल रहे हैं, क्योंकि जो याचिकाकर्ता है उन्होंने ये भी कहा है कि कोई गरीब परिवार अगर रहता है तो उसके घर में अगर एक व्यक्ति संक्रमित हो जाता है तो सभी व्यक्तियों को जांच कराना पड़ता है। ऐसे में उसके सामने काफ़ी समस्या होती है कि टेस्टिंग रेट काफ़ी हाई है, लिहाजा वो लोग जांच से कतराते हैं, इसलिए जांच ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसलिए कोरोना टेस्ट की कीमत कम की जाए। supreme court आज अगर बात करें तो एक सामूहिक निर्णय देगा जो सभी राज्यों पर लागू होगा कि कितनी दर होनी चाहिए कोरोना टेस्ट को लेकर अधिकतम।
जी अविनाश, आप नजर बनाए रखें इस खबर पर क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण खबर है। फिलहाल आपका तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया।